आपकी अब मैं एक जो ये अगला सेगमेंट है उसमें मैं आपको छह खिलाड़ियों की तस्वीर दिखाऊंगा और आपसे जानने की कोशिश करूंगा, वो दो सेट में आएगी कि आपको इनमें से कौन लगता है जो इंडिया खेल सकता है।
मुझे लगता है तिलक वर्मा के पास एबिलिटी है और तिलक वर्मा, मैं उस उनको जानता नहीं हूँ किस तरीके के इंडिविजुअल है, लेकिन जितना थोड़ा बहुत मैंने आईपीएल में सुना है कि बहुत हार्ड वर्किंग है और जिस तरीके से उनमें काबिलियत है, अगर वो मेहनत करते रहेंगे, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर वो अपना सर ग्राउंडेड रखेंगे, अपने आप को ग्राउंडेड रखेंगे, तो उनके पास एबिलिटी है कि वो आगे जाके इंडिया खेल सकते हैं।
तो शुभमन गिल आने वाले दिनों में गौतम गंभीर, gautam gambhir बन सकते हैं?
नहीं, आप शुभमन गिल को कुछ भी बनने की ज़रूरत नहीं है, उनको शुभमन गिल ही बनने की ज़रूरत है।
जी।
और मैं कभी भी ये नहीं मानता, ये सवाल पहले भी हमारे टाइम पे भी पूछा जाता था कि क्या ये अगले yuvraj singh बन सकते हैं, क्या ये अगले जहीर खान बन सकते हैं। किसी को कुछ बनने की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ अपने आप को जो आप खुद हैं आप वही बन जाएं, वो बहुत बड़ी चीज़ है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। चलिए अगली, अगली, आ, अगली, आ, आ, तीन तस्वीरें आ गई है, ऋतुराज गायकवाड़, Rinku Singh और Yashasvi Jaiswal.
मेरा मानना है Yashasvi Jaiswal को इंडिया की टी ट्वेंटी टीम में होना चाहिए और सिर्फ एक टूर्नामेंट के लिए नहीं, अगले वर्ल्ड कप के लिए भी।
अगले वर्ल्ड कप के लिए भी। और Rinku Singh की कहानी बड़ी इंस्पायरिंग है, कुछ बताना चाहें आप?
देखिए, इंस्पायरिंग है और उन्होंने प्रदर्शन भी बहुत अच्छा किया, लेकिन वक्त दीजिए, एक सीज़न में किसी को सिलेक्ट मत कीजिए, उनको जाके डोमेस्टिक सीज़न में रन बनाने दीजिए, अगले सीज़न में फिर आईपीएल में रन बनाने दीजिए और फिर उनको अगर आप देखते हैं कि वो उतना कंसिस्टेंटली बनाते हैं रन, तब उनको इंटरनेशनल क्रिकेट में सोचिए। हमारे यहाँ प्रॉब्लम क्या होती है कि हम दो महीने आईपीएल को इतना सीरियसली ले लेते हैं, जो भी अच्छा करता है इसको इंडिया खिला दो। Yashasvi Jaiswal ने सिर्फ आईपीएल में अच्छा नहीं किया, डोमेस्टिक क्रिकेट में दो सौ बनाए, तीन सौ बनाए, वनडे क्रिकेट में दो सौ बनाए विजय हजारे में। तो ये जो, ये जो आईपीएल में किया है ये सिर्फ आइसिंग ऑन द केक था, इसलिए Yashasvi Jaiswal को तीनों इनफैक्ट फॉर्मेट में होना चाहिए।
चलिए मेरा अगला सवाल ये है कि एक तो ऑफिशियल ट्रोलिंग होती है, एक अनऑफिशियल ट्रोलिंग होती है। ऑफिशियल ट्रोलिंग मैं बोलता हूं जिसमें हम देखते हैं कई बड़े-बड़े लोग ट्रोल करते हैं किसी व्यक्ति को। मैं हमने लेटेस्ट देखा नवीन उल हक को ट्रोल किया गया, उस हद तो तब हो गई जब शुभमन गिल की सिस्टर को ट्रोलर्स ने ट्रोल किया। What you have to say on that?
That's a very very valid question, that's a very important question as well. और ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए, मैं बहुत स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि आगे आने वाले समय में अगर इस देश में जो सबसे, सबसे बड़ा, बड़ा कारण बनेगा यूथ का डिप्रेशन का, वो है सोशल मीडिया। अगर यूथ डिप्रेशन में जाएगा तो वो सोशल मीडिया है और कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा। वो चीज़ सच नहीं है जो खरीदी जा सके। आप ट्रोल्स खरीद सकते हैं, आप फॉलोअर्स खरीद सकते हैं, आप बॉट्स खरीद सकते हैं, तो जो चीज़ बिकाऊ होती है वो सच कैसे हो सकती है? सोशल मीडिया पे अगर आप रहना चाहते हैं आप रहिए, मैं मना नहीं, मैं मना नहीं कर रहा कि आप सोशल मीडिया पे मत रहिए लोकल, लेकिन सोशल मीडिया को अपनी ज़िंदगी का पार्ट मत बनाइए। आपके
आपको बुरा लगा जब शुभमन गिल की सिस्टर को ट्रोल किया गया, जब, अ, नवीन उल हक के साथ ये हुआ? You felt bad?
देखिए, I feel bad for everyone, not only Shubman Gill, not only Naveen ul Haq, for everyone. जो ट्रोल कराते हैं उनके लिए भी और जो ट्रोल होते हैं उनके लिए भी, क्योंकि जो ट्रोल करवाते हैं वो भी एक दिन ट्रोल होंगे। मैं पैसे खर्च करके, बहुत बार ये सवाल मुझसे पूछा गया है अमीश जी, और ये बहुत वैलिड सवाल है, इसलिए शायद मैं थोड़ा वक्त लूँगा कि आप क्यों नहीं सोशल मीडिया पे पैसे खर्च करते और लोगों को ट्रोल कराते या लोगों के लिए नैरेटिव क्रिएट करते।
जी जी।
और शायद मैं बहुत लोगों से ज़्यादा पैसे खर्च कर सकता हूँ जो लोग इस तरीके से पैसे खर्च करते हैं ट्रोल करवाने के लिए या दूसरे की इमेज ख़राब करने के लिए, मैं कर सकता हूँ। लेकिन मैंने अपनी ज़िंदगी सच पे जीने का प्रॉमिस किया। हम पाँच, पाँच, पाँच हज़ार लोगों को रोज़ अगर एक रुपये में खाना खिलाते हैं तो उसकी कॉस्ट है। अगर मैं वो पाँच हज़ार लोगों का खाना बंद करके वही पैसा सोशल मीडिया पे लोगों को ट्रोल या अपनी इमेज बेहतर करने के लिए लगा दूँ तो शायद आज मैं भी उसी तरीके का ब्रांड होता। लेकिन मेरे लिए वो पाँच हज़ार लोग जो भूखे हैं उनका पेट भरना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मेरे घर में दो छोटी बच्चियाँ हैं।
जी।
कल जब वो बड़ी होंगी तो उनको ये बोला जाएगा, अगर उनसे ये पूछा जाएगा कि आपके फादर किस तरीके के व्यक्ति थे, तो उनको खड़ा होकर ये बोलने में हिम्मत होनी चाहिए कि वो रोज़ पाँच हज़ार लोगों को खाना खिलाते थे, पाँच हज़ार लोगों को ट्रोल नहीं कराते थे।